हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का episode. Chapter number 75, page number 202। अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि और श्रेया ने जो मास्क पहना था वो पूरा का पूरा प्लेन था, पर अगर कोई ध्यान से देखे तो उसके मास्क पर क्वीन का साइन दिखाई पड़ता था, जो कि सिर्फ ध्यान से लाइट में ही देखा जा सकता था। अंधेरे में श्रेया के मास्क पर लायन और टाइगर का चेहरा दिखता था, जो कि बहुत ही मिस्टीरियस और खतरनाक लगता था। श्रेया और उसके सोबत मौजूद उसका मिस्टीरियस साथी दोनों ही उस लिफ्ट में चले गए। कुछ ही सेकंड में वो लिफ्ट हॉल में आकर रुकती है। श्रेया और उसका मिस्टीरियस साथी दोनों ही लिफ्ट से बाहर निकलकर हॉल में एंटर करते हैं। इस वक्त उस हॉल में बहुत सारे ब्लैक ड्रेस और उसी मिस्टीरियस साथी के जैसे मास्क पहने हुए लोग बैठे थे। जब उनको लिफ्ट का गेट ओपन होने की आवाज़ सुनाई दी तो सबका ध्यान उस तरफ गया और जब उन लोगों ने देखा कि कौन आ रहा है, वो जब श्रेया को देखते हैं तो सारे लोग अपने जगह से उठकर खड़े हो जाते हैं। सारे वहां मौजूद लोग श्रेया को देखकर अपना सिर झुकाकर उसको ग्रीट करते हैं। श्रेया बस अपना सिर हिलाती है और सामने की चेयर पर जाके बैठ जाती है, जो कि किसी रानी की सिंहासन की तरह थी। वो अपनी जगह पर बैठकर सबको भी अपने जगह पर बैठने का इशारा करती है। श्रेया के साथ आया मिस्टीरियस साथी श्रेया के पीछे जाके खड़ा हो जाता है। उसी के पास और एक इंसान आकर श्रेया के पीछे जाके खड़ा हो जाता है। तभी एक आदमी आगे आके श्रेया के आगे अपना सिर झुका के उसे कुछ बताता है। वो जैसे जैसे अपनी बात कह रहा था वैसे वैसे वहां का तापमान बढ़ रहा था। अब आगे सिर से लेके पैरों तक काले कलर के कपड़े पहने हुए और चेहरे पर एस लोगों का ब्लैक मास्क पहना हुआ एक आदमी आके आता है और श्रेया को ग्रीट करके उससे कहता है, क्वीन मुकुट आपके कहे मुताबिक हमने मिस्टर के के और उनके साथ जुड़े लोगों पर नज़र रखी हुई थी, जो कि इंडिया में किसी बेहद बड़े मिशन को अंजाम देने वाले हैं। मिस्टर के के इस वक्त इंडिया के लिए निकल चुका है, वो अभी फ्लाइट में है, उसने अपना पूरा वेश बदल दिया है। वो इंडिया कपूर इंडस्ट्री के सीईओ आलोक कपूर, जिनकी कुछ साल पहले हार्ट अटैक से डेथ हो गई थी, उनके भाई के भेस में इंडिया आ रहा है, जिसे कुछ महीने पहले ही कपूर ग्रुप का सीईओ बना दिया है। हम उसको ऐसे ही डायरेक्ट हाथ नहीं लगा सकते, वो पूरी तैयारी के साथ इंडिया आ रहा है। बड़े बड़े पॉलिटिशियन उसके साथ मिले हुए, अभी तक उनके बारे में पक्के सबूत हमको नहीं मिली है। पर एक खास बात, वो लोग जिस वायरस को इंडिया में फैलाना चाहते थे वो इंडिया आने के लिए रवाना हो चुका है। के के ने बड़े ही चालाकी के साथ उस वायरस को प्लान बन के पांच हिस्सों में बांटा है। उसने उसके दो नामक वायरस को अपने सबसे खास पांच लोगों की टीम को सौंपा है। सबके पास एक एक सैंपल है और वो सारे लोग अलग अलग रूट से इंडिया के लिए निकल चुके हैं। उद्धरण चिन्ह डॉट उद्धरण चिन्ह। क्वीन और एक बात, उन लोगों ने जो एंटीडोट बनाया है वो समुद्र के मार्ग से इंडिया में आने वाला है, उसको शिप में शिफ्ट किया जा चुका है। ठीक आठ दिन में एंटीडोट इंडिया पहुंच जाएगा। इतना कहकर वो चुप होता है और अपना सिर झुका के खड़ा होता है।
श्रेया जब अपने डैड आलोक कपूर का नाम सुनती है और उनका भाई के बेस में के के इंडिया आ रहा है तो उसे कुछ क्लिक होता है, पर उसने अपनी पिछली लाइफ नहीं कभी भी अपने चाचा के बारे में नहीं सुना था। पर कुछ सोचकर वो चुप हो जाती है, शायद उसके पिछली लाइफ के कुछ अनसुलझे राज अब धीरे धीरे सुलझने वाले थे। वो अपनी सोच बाहर आकर अपने सामने खड़े अपने आदमी की तरफ देखकर उससे कहती है, उन पांच लोगों की टीम पर नज़र बनाए रखो, वो लोग कहाँ पर वो वायरस प्लांट करने वाले हैं, पता लगाओ और मुझे इन्फॉर्म करो। अपनी क्वीन की बात सुनकर वो आदमी अपना सिर झुका के कहता है, आपका हुक्म सर आंखों पर क्वीन, आप जैसा चाहती हो ठीक वैसा ही होगा। इतना कहकर वो अपने साथियों को लेके अपने क्वीन का हुक्म पूरा करने चला जाता है। अब उस हॉल में बस कुछ ही लोग बचे थे। श्रेया उनको कुछ समझती है और सब वहां से चले जाते। सबके जाते ही श्रेया अपने सिंहासन से उठकर उस हॉल में बनी उसकी प्राइवेट लिफ्ट से होकर थर्ड फ्लोर पर चली जाती। उसके पीछे खड़े हुए दो लोग भी श्रेया के पीछे थर्ड फ्लोर पर चले जाते हैं। थर्ड फ्लोर पर श्रेया एक रूम के आगे आके रुकती है। वो उस रूम का गेट खोलकर उसके अंदर एंटर करती है। उसके पीछे वो दो उसके साथी भी एंटर करते। उनके उस रूम में एंटर करते ही उस रूम का गेट लॉक हो जाता है। उस रूम इस वक्त पूरे अंधेरे में डूबा हुआ था। श्रेया क्लैप करती है, जिसके आवाज से उस रूम में रोशनी हो जाती है। अब उस रूम में मौजूद सारी चीजें दिखाई दे रही थी। वो कोई साधारण रूम नहीं बल्कि एक लाइब्रेरी थी, जिसमें बेहद सारी किताबें रखी गई थी, जो कि बेहद पुरानी थी। उसमें बेहद सारी जानकारी थी, जिसके मदद से हम किसी बेहद पुरानी और जिस बीमारी का कोई इलाज न हो उसके बारे में जानकर उस बीमारी का हल उन किताबों में ढूंढ सकते थे। श्रेया उस लाइब्रेरी के सबसे अंतिम रो में जाती गई, जहां पर एक रेड कलर के कपड़े में लिपटी एक किताब थी। वो उसे निकलती है और उसी लाइब्रेरी में लगे टेबल पर रखती है। उस रेड कलर के कपड़े को उस किताब से हटाकर वो उस किताब को खोलती है और उस किताब की पेज नंबर 202 को देखती है। उसमें कुछ लिखा था जिसको पढ़कर श्रेया के चेहरे पर अनगिनत एक्सप्रेशन आकर चले गए, पर उसने मास्क पहना इस वजह से उसके साथियों को कुछ पता नहीं चला। उसके साथ आए हुए उसके साथी भी उस किताब को देख रहे थे, पर अब लोगों को उस किताब में क्या लिखा है ये समझ ही नहीं आता। वो बेहद ही पुरानी लिपि में लिखा गया था जिसका प्रेजेंट में किसी को भी ज्ञान नहीं था, पर श्रेया को सभी लिपि समझ, बोलने और पढ़ने आती थी। ये सब उसने गुरु माँ के आश्रम में सीखा था। श्रेया उस किताब के उस 202 पन्ने पे लिखी इन्फॉर्मेशन रीड करके उस किताब को फिर से उसके पहले के स्थान पर रख देती है, जहां वो कुछ समय पहले था। उसके बाद वो अपने दोनों साथियों के साथ उस रूम से बाहर चली जाती है। श्रेया का अब यहाँ काम खत्म हो चुका था, तो वो उस जगह से निकल जाती है। जाते वक्त उसने अपने साथ थे उन दो साथियों को कुछ काम दिया था जो कि उनको दो दिन में ही खत्म करना था, और वो काम क्या है वो हम लोगों को आगे पता चल जाएगा। श्रेया वहां से निकलकर सीधा एसआर विला चली गई। अपने रूम में जाके वो फिर से सो गई क्योंकि अभी बस तीन बजे थे।
कबीर अपने प्राइवेट विला में गोडे बेच के सो रहा था, तभी उसका फ़ोन बजा। पहले तो उसने उसे इग्नोर किया क्योंकि वो उसकी नींद में अड़चन डाल रहा था, लेकिन फिर से कॉल आया तो उसने फ़ोन उठाकर कान में लगाया। वो अभी भी नींद में ही लग रहा था। वो अपनी उसी अलसाई हुई आवाज़ से कहता है, हेलो, कौन है जो इतनी रात को नींद खराब कर रहा है? अब नींद खराब कर ही दी है तो मुझे कुछ सॉलिड रीजन दो, नहीं तो तुम जो भी हो तुम्हारे लिए ये ठीक नहीं होगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। ये सब कबीर ने बेहद ही खतरनाक आवाज़ में कहा था। उसकी आवाज़ सुनकर फोन की दूसरी तरफ का आदमी डर गया। उसके माथे पर पसीने की बूंद चमकने लगी। वो अपने आप को शांत कर कबीर से कहता है, बॉस, वो वो प्रोफेसर जोसेफ और उसके साथियों को पुलिस ने पकड़ लिया और हमारे भी कुछ आदमी पुलिस की गिरफ्त में है। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो आदमी चुप हो गया, पर उसकी बात सुन के कबीर की नींद उड़ गई। वो जद से बेड से उठकर बैठ जाता है। अपने फोन पर अपनी पकड़ मजबूत करके फोन की दूसरी साइड के आदमी को अपनी रूट टोन में कहता है, व्हाट? ये सब जब हुआ और कैसे हुआ? तुम सब क्या कर रहे थे? और पुलिस को हमारे सीक्रेट बेस की खबर किसने बताई? और क्या केके को इस बारे में कुछ खबर है? उद्धरण चिन्ह डॉट। कबीर ने एक के बाद एक सवाल की बारिश सामने वाले इंसान के ऊपर कर दी। सामने वाला इंसान कबीर के इतने सारे सवाल सुनकर और डर गया। वो पहले ही कबीर के रूट टोन के वेजेस डरा हुआ, ऊपर से कबीर के इतने सारे सवाल सुनकर तो उसकी बोलती ही बंद हो गई थी कि वो कबीर को क्या जवाब दे। वो अपने हो ख्याल में खोया था कि कबीर की फ़ोन के दूसरे तरफ से कड़क और खतरनाक आवाज़ उसके कान में पड़ गई। को की दूसरी तरफ से कोई जवाब न आने से झुंझला गया था। कबीर कहता है, क्या हुआ, जवाब क्यों नहीं दे रहे हो, कहाँ मर गए? उद्धरण चिन्ह डॉट। अपने बॉस की आवाज़ से वो आदमी अपने होश में आ गया। वो अपने आप को नॉर्मल करके कबीर से कहता है, बॉस बॉस वो के के बॉस को इस बारे में कुछ नहीं पता, ये सब उनके यहाँ से जाने के बाद हुआ है। हमने उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश की पर उनका फ़ोन नहीं लग रहा है, इसलिए हमने आपको कांटेक्ट किया। उद्धरण चिन्ह डॉट। एक गहरी सांस लेके वो फिर से अपनी बात आगे कंटिन्यू करता है, बॉस, पुलिस के पहले किसी ब्लैक कलर के कोड़े पहने हुए ट्रेन बॉडीगार्ड ने हम पर एटक किया। उन लोगों ने प्रोफेसर से कुछ सवाल पूछे, उसके बाद उन लोगों ने सबको पुलिस के हवाले कर दिया। मैं जैसे तैसे वहां से बचकर भाग आया हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। अपने आदमी की बात सुन के, के कबीर कुछ सोचकर उससे कहता है, तुम कुछ आदमियों को अपने साथ ले लो और पुलिस के गिरफ्त में हमारे जो भी आदमी हैं उन सबको छुड़ा लो। अगर ये इम्पॉसिबल हो तो सबको मार डालो, कोई भी जिंदा नहीं रहना चाहिए और नहीं उनकी किसी बात का पता लगे, ध्यान रखना। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर कबीर ने फोन रख दिया। वो इस वक्त बेहद ही गुस्से में लग रहा था। उसकी पूरी नींद उड़ चुकी थी। अब उसको नींद तो आने वाली नहीं थी, इसलिए वो अपने कपड़े चेंज करके अपने विला से निकलकर कहीं बाहर चला गया। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स। आज का एपिसोड आप सबको कैसे लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कहानी में आगे क्या होता है जानने के लिए देखिए इस कहानी का अगला episode. Friends, thank you for watching episode 76 K K in India. अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि कबीर ने एक के बाद एक सवाल की बारिश सामने वाले इंसान के ऊपर कर दी।
सामने वाला इंसान कबीर के इतने सारे सवाल सुनकर और डर गया। वो पहले ही कबीर के रूड टोन के वेजेस डरा हुआ, ऊपर से कबीर के इतने सारे सवाल सुनकर तो उसकी बोलती ही बंद हो गई थी कि वो कबीर को क्या जवाब दे। वो अपने हो ख्याल में खोया था कि कबीर की फ़ोन के दूसरे तरफ से कड़क और खतरनाक आवाज़ उसके कान में पड़ गई। को कि दूसरी तरफ से कोई जवाब न आने से झुंझला गया था। कबीर कहता है, क्या हुआ, जवाब क्यों नहीं दे रहे हो, कहाँ मर गए? उद्धरण चिन्ह डॉट। अपने बॉस की आवाज़ से वो आदमी अपने होश में आ गया। वो अपने आप को नॉर्मल करके कबीर से कहता है, बॉस बॉस वो के के बॉस को इस बारे में कुछ नहीं पता, ये सब उनके यहाँ से जाने के बाद हुआ है। हमने उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश की पर उनका फ़ोन नहीं लग रहा है। एक गहरी सांस लेके वो फिर से अपनी बात आगे कंटिन्यू करता है, बॉस पुलिस के पहले किसी ब्लैक कलर के कोड़े पहने हुए ट्रेन बॉडीगार्ड ने हम पर अटैक किया। उन लोगों ने प्रोफेसर से कुछ सवाल पूछे, उसके बाद उन लोगों ने सबको पुलिस के हवाले कर दिया। मैं जैसे तैसे वहां से बचकर भाग आया हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। अपने आदमी की बात सुन के, के कबीर कुछ सोचकर उससे कहता है, तुम कुछ आदमियों को अपने साथ ले लो और पुलिस के गिरफ्त में हमारे जो भी आदमी हैं उन सबको छुड़ा लो। अगर ये इम्पॉसिबल हो तो सबको मार डालो, कोई भी जिंदा नहीं रहना चाहिए और नहीं उनकी किसी बात का पता लगे, ध्यान रखना। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर कबीर ने फोन रख दिया। वो इस वक्त बेहद ही गुस्से में लग रहा था। उसकी पूरी नींद उड़ चुकी थी। अब उसको नींद तो आने वाली नहीं थी, इसलिए वो अपने कपड़े चेंज करके अपने विला से निकलकर कहीं बाहर चला गया। अब आगे नेक्स्ट मॉर्निंग श्रेया की नींद अपनी खिड़की से आती सूर्य की रोशनी से श्रेया की नींद खुल जाती है। वो जल्दी से बेड से उठ के फ्रेश होने के लिए बाथरूम में चली जाती है। फ्रेश होकर वो अपने चेंजिंग रूम में जाके ब्लैक एंकल लेंथ जीन्स और उस पर वाइट कलर का वाइट क्रॉप टॉप पहन लेती है। उसके बाद ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ी होकर अपने बाल बनाकर लाइट मेकअप करके नीचे चली जाती है। हॉल में पहले ही उसके भाई और मॉम बैठकर किसी बात डिस्कस कर रहे थे। उसकी नज़र हॉल में लगी वॉच पर जाती है जिसमें नौ बज रहे दिखा रहे थे। श्रेया हॉल में आके अपने मॉम और भाई की तरफ देखकर कहती है, मॉम भाई आप लोग क्या बात कर रहे हो, नाश्ता नहीं करना क्या? मुझे बेहद जोरों से भूख लगी है, चलो जल्दी बाद में बात करना जो भी हो। इतना कहकर वो अपने भाई और मॉम का हाथ पकड़कर उनको खींचते हुए डाइनिंग एरिया में लेके चली जाती है। सिया जी और आदित्य भी बिना कुछ कहे श्रेया के साथ जाके डाइनिंग टेबल पर जाके बैठ जाते हैं। सर्वेंट जल्दी उनको खाना परोसते हैं। सभी खुशी के साथ अपना नाश्ता करते हैं। नाश्ता करने के बाद वो तीनों ही रणविजय रॉय के कमरे में चले जाते हैं। श्रेया और उसकी मॉम उस रूम में बने सोफे पे बैठ के आदित्य को डैड को चेक करते हुए देख रहे थे। आदित्य अपने डैड की सारी चेकअप करता है। इसे सब कुछ नॉर्मल ही दिखता है। उसके मुताबिक उनको कभी भी होश आने वाला था। वो अपने डैड को चेक कर अपनी मॉम और बहन ही तरफ देखता है, जो उसके ही जवाब का इंतजार कर रही थी। आदित्य अपनी मॉम की तरफ देखकर कहता है, mom don't worry, dad is absolutely fine, उनको किसी भी वक्त होश आ सकता है। उद्धरण चिन्ह डॉट। आदित्य की बात सुनकर सिया जी के चेहरे पर स्माइल आ जाती है।
श्रेया जो अपने डैड को ही देख रही थी, तभी उसको अपने डैड की उंगली में हलचल होती हुई नजर आती है। पहले तो उसको लगता है ये उसका बहम होगा, इसलिए वो इसे इग्नोर करती है, लेकिन फिर से उसको उनके हाथ की उंगलियों में मोमेंट नजर आती है तो इस बार उसके चेहरे पर स्माइल आ जाती है। वो अपने भाई की तरफ देखकर कहती है, भाई देखो डैड की उंगली में मोमेंट हो रही है। श्रेया की बात सुनकर आदित्य और सिया जी का ध्यान भी उस तरफ चला जाता है। आदित्य खुशी से जल्दी उनके पास जाके उनको चेक करता है। के के की फ्लाइट इंडिया लैंड कर चुकी थी। के के इस वक्त आलोक कपूर का भाई कुशल कपूर के वेश में था। वो इस वक्त कपूर इंडस्ट्री के सीईओ के तौर और इंडिया आया था। एयरपोर्ट फ्लाइट लैंड होते ही के के वीआईपी एरिया से होते हुए एयरपोर्ट के बाहर निकलकर उसके लेने के लिए आई हुई ब्लैक कलर की ऑडी में बैठ के वहां से कहीं चले गया। के के पर जो लोग नजर रख रहे थे वो भी उसके पीछे ही चले गए थे। उन लोगों को पहले ही पता चल चुका था कि के के ने करण कपूर का चेहरा लिया था और वो इस वक्त इंडिया की टॉप दस कंपनी में से एक कपूर इंडस्ट्री का सीईओ था। के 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 साथ ही उस फ्लाइट में शिव की टीम के खुश अंडरकवर असिस्टेंट थे जो कि शुरू से ही के के पर नजर रखे हुए थे। उन्होंने ही के के की एक फोटो निकलकर डिपार्टमेंट को भेज दिया था और सबको हाई अलर्ट पर कर दिया था, क्योंकि अब से आने वाले आठ दिन इंडिया पर बेहद बड़ा खतरा मंडरा रहा था। के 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 एयरपोर्ट से निकलते ही कुछ ऑफिसर एक टीम बन के उसके है एक मोमेंट पर नजर रख रहे थे, वो भी उसके नजर में आए बिना। के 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 एयरपोर्ट से निकलने के थोड़ी ही देर बाद शिव और उसके साथ अमेरिका गए हुई उसकी टीम जो कि शिव के प्राइवेट जेट से इंडिया आ रही थी, उनका जेट लैंड होता है। शिव और उसकी टीम जेट से निकल सीधा वीवीआईपी सेक्शन से होते हुए एयरपोर्ट के बाहर उनको लेने आई कार में जाके बैठती है और वहां से हेडक्वार्टर की तरफ चली जाती है। उनको अमेरिका में जो भी कुछ हुआ उन सब की रिपोर्ट हेडक्वार्टर पर करनी थी। शिव और उसके टीम को लेने वाली करे कुछ समय तक एक के पीछे एक चल रही थी, पर आगे चौराहे पर सारी करे अलग अलग डायरेक्शन में चली गई, ताकि अगर कोई उन पर नज़र भी रख रहा हो तो भी वो उसको चमका देके इंडियन रॉ मुंबई में मौजूद सीक्रेट हेडक्वार्टर पर पहुंच सके। शिव का ये फैसला एकदम फायदेमंद रहा। सच में उनका पीछा किया जा रहा था, पर सारी कर एक मोड़ पर अलग डायरेक्शन में जाने के बाद को उन पर नजर गड़ाए बैठा था, उसके हाथ में कुछ भी नहीं लगा। शिव की कार एक अठारह मंजिले बिल्डिंग के आगे आकर रुकती है, जो कि एक रेसिडेंशियल बिल्डिंग थी। उस बिल्डिंग के ऊपर के पांच फ्लोर पर किसी को भी जाने की परमिशन नहीं थी। को लिफ्ट बनी थी वो सिर्फ तेरह फ्लोर तक ही जाती थी। उससे ऊपर जाने के लिए एक सीक्रेट पास की आवश्यकता लगती थी, जो कि बस रॉ में काम कर वाले ऑफिसर के पास ही थी। उस बिल्डिंग के नीचे के फ्लोर पर जो भी फैमिली रह रही थी सभी आर्मी या पुलिस डिपार्टमेंट से जुड़ी थी। उस रेसिडेंशियल बिल्डिंग में एंटर करने के लिए दो गेट थे, एक में से उस बिल्डिंग में रहने वाले लोग आ जा सकते थे और दूसरी रॉ के ऑफिसर के लिए थी, जिसमें कड़ी सिक्योरिटी थी। दोनों गेट पर टाइट सिक्योरिटी थी और रॉ का वो ऑफिस ऐसे जगह पर था कि किसी को भी शक भी नहीं होगा और कोई सपने में भी नहीं सोच सकता था रॉ का ऑफिस ऐसे किसी जगह पर होगा। उस पूरे बिल्डिंग की सौ मीटर रेडियस में कैमरे लगे थे, वो सारे उस बिल्डिंग में मौजूद कंट्रोल रूम में उन कमरे की फुट्स दिखती थी।
साथ में उस बिल्डिंग के 100 मीटर के रेडियस में कड़ी सिक्योरिटी थी, जो कि इनविजिबल थी। शिव उस बिल्डिंग में जाके वहाँ के पार्किंग एरिया में अपनी कार पार्क करके वहाँ मौजूद लिफ्ट में जाके 18 फ्लोर का बटन प्रेस करके वहाँ पर अपना ईद कार्ड स्कैन करता है। वो कुछ ही समय में उस बिल्डिंग के सबसे ऊपरी फ्लोर पर पहुँच गया जाया पर आज उन लोगों की मीटिंग होने वाली है। शिव के 18 फ्लोर पर जाके सीधा सामने के कॉरिडोर से होते हुए लास्ट के रूम में एंटर करता है, जहाँ पर सभी रॉ के बड़े बड़े ऑफिसर उसी का वेट कर रहे थे। शिव की सारी टीम भी शिव के पीछे ही वहाँ पर पहुँच जाती है, पर वो सब उस मीटिंग में शामिल नहीं होने वाले थे, इसलिए वो सब सत्रह फ्लोर पर ही रुक जाते हैं। उनको 18 फ्लोर पर आना अलाउड नहीं था और उनके पास की फ्लोर का एक्सेस कार्ड भी नहीं था। दशमलव एक आठ फ्लोर पर सिर्फ और सिर्फ रॉ और बाकी के सिक्योरिटी हेड या चीफ को ही आने की परमिशन थी, सिर्फ उनके पास ही वहाँ का एक्सेस कार्ड था। उस रूम में एंटर करते ही सबकी नज़र शिव पर ही चली जाती है, जिसने अपने चेहरे पर इस वक्त ब्लैक मास्क लगाया था। उसमें से सिर्फ उसकी वो काली गहरी आंखें ही दिख रही थी। उसने इस वक्त ब्लैक कलर का बुसने सूट पहना था। उसका और बेहद ही खतरनाक और ठंडा था। उस रूम में उसके एंटर होते ही सबका ध्यान उसने अपनी तरफ खींच लिया। शिव के वह एंटर करते ही वहां मौजूद हर फील्ड के टॉप रैंक पर के ऑफिसर अपनी जगह खड़े होकर उसको ग्रीट कर रहे थे। शिव ने उनकी तरफ बिना किसी इमोशन के एक नज़र देखा और वो वहां मौजूद अपनी चेयर पर बैठ गया। उसके बैठते ही सब भी अपनी जगह पर बैठ गए। इस वक्त शिव के चेहरे पर कोई भाव, एक्सप्रेशन नहीं थी और उसके मन में क्या चल रहा है ये बताना भी मुश्किल था। शिव ने सबकी तरफ देखकर अपने साथ लाई हुई फाइल आगे कर देता है। राघव जो शिव के कुछ मिनट पहले ही उस रूम में आया था, उसने भी अपने चेहरे पर ब्लैक कलर का मास्क लगाया था। वो आगे बढ़ाकर वहां मौजूद प्रोजेक्टर पर अपने हाथ में मौजूद पेनड्राइव कनेक्ट करता है। उस हॉल की लाइट ऑफ हो जाती है। वहां पर सिर्फ उस प्रोजेक्टर की ही रोशनी थी। सबका ध्यान उस तरफ जाता है। सामने की स्क्रीन पर उन सबको अपने सामने तीन फोटो देख रही थी। सब उन फोटो को देखकर पहले तो शौक हो जाते हैं, फिर असमंजस में शिव की तरफ देखने लगते हैं। शिव उन सबकी नज़र अपने ऊपर देखकर कुछ कहता है, जिसे सुन के सबके चेहरे के एक्सप्रेशन गंभीर हो गए थे। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स। आज का चैप्टर आप सबको कैसे लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कहानी में आगे क्या होता है जानने के लिए देखिए इस कहानी का अगला। Friends, thank you for watching episode 77 tunnel. अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि 18 फ्लोर पर सिर्फ और सिर्फ रॉ और बाकी के सिक्योरिटी हेड या चीफ को ही आने की परमिशन थी, सिर्फ उनके पास ही वहां का एक्सेस कार्ड था। उस रूम में एंटर करते ही सबकी नज़र शिव पर ही चली जाती है, जिसने अपने चेहरे पर इस वक्त ब्लैक मास्क लगाया था। उसमें से सिर्फ उसकी वो काली गहरी आंखें ही दिख रही थी। उसने इस वक्त ब्लैक कलर का बुसने सूट पहना था। उसका और बेहद ही खतरनाक और ठंडा था। उस रूम में उसके एंटर होते ही सबका ध्यान उसने अपनी तरफ खींच लिया। शिव के वह एंटर करते ही वहां मौजूद हर फील्ड के टॉप रैंक पर के ऑफिसर अपनी जगह खड़े होकर उसको ग्रीट कर रहे थे।
शिव ने उनकी तरफ बिना किसी इमोशन के एक नज़र देखा और वो वहां मौजूद अपनी चेयर पर बैठ गया। उसके बैठते ही सब भी अपनी जगह पर बैठ गए। इस वक्त शिव के चेहरे पर कोई भाव, एक्सप्रेशन नहीं थी और उसके मन में क्या चल रहा है ये बताना भी मुश्किल था। शिव ने सबकी तरफ देखकर अपने साथ लाई हुई फाइल आगे कर देता है। राघव जो शिव के कुछ मिनट पहले ही उस रूम में आया था, उसने भी अपने चेहरे पर ब्लैक कलर का मास्क लगाया था। वो आगे बढ़ाकर वहां मौजूद प्रोजेक्टर पर अपने हाथ में मौजूद पेनड्राइव कनेक्ट करता है। उस हॉल की लाइट ऑफ हो जाती है, वहां पर सिर्फ उस प्रोजेक्टर की ही रोशनी थी। सबका ध्यान उस तरफ जाता है। सामने की स्क्रीन पर उन सबको अपने सामने तीन फोटो देख रही थी। सब उन फोटो को देखकर पहले तो शौक हो जाते हैं, फिर असमंजस में शिव की तरफ देखने लगते हैं। शिव उन सबकी नज़र अपने ऊपर देखकर कुछ कहता है, जिसे सुन के सबके चेहरे के एक्सप्रेशन गंभीर हो गए थे। अब आगे स्क्रीन पर शो हो रही तीन फोटो को वहां मौजूद हाई रैंक के ऑफिसर ध्यान से देख रहे थे। पहले तो उन फोटो को देखकर उनको कुछ पता नहीं चला आखिर शिव कहना क्या चाहता है, तो वो कंफ्यूजन में एक बार उन फोटो को देखते और फिर शिव को, जो कि बिना किसी इमोशन के अपने चेयर पर बैठा था। शिव को जब अपने ऊपर किसी की नज़र महसूस होती है तो वो अपना सिर ऊपर कर कर देखता है, तो सब उसकी तरफ ही देख राज थे। शिव उनकी आंखों में छुपा सवाल समझकर उन सब पर एक नज़र डालकर कहता है, ये जो आपके सामने तीन फोटोग्राफ है, ये और कोई नहीं बल्कि के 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 ही रूप है। उसे अब तक ज़्यादातर इन तीनों वेश में देखा गया है। उसी के साथ आज इंडिया में आते वक्त उसका नया रूप, वो तो आप सबको पता चल ही गया होगा। कपूर ग्रुप का सीईओ करण कपूर। और अभी आपने सामने ये जो तीन पिक्स है, उनमें से पहला है दुबई का डॉन शकील, दूसरे फोटो में ऑस्ट्रेलिया का टॉप टेन बिजनेसमैन से एक करण खुराना, और ये जो लास्ट वाला है ना उसका नाम है अखिलेश झा। ये और कोई नहीं बल्कि इंडोनेशिया नई कुछ साल पहले जो गैंग ज़्यादा पॉपुलर हुए थी ना उसका बॉस है, जिसे हमने एक ऑपरेशन के तहत खत्म किया था। शिव ने उन तीनों की इंफॉर्मेशन सबको बता दी। उसके इस इंफॉर्मेशन पर वहां पर मौजूद एक ऑफिसर शिव से कहता है, तुम इन तीनों के बारे में क्यों बता रहे हो, तुम्हारे पास कोई प्लान है? उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव उस ऑफिसर को नज़र देखकर अपने असिस्टेंट राघव को इशारा करता है। राघव अपने बॉस का इशारा समझकर अपने बैग से कुछ डॉक्यूमेंट्स निकालकर सबको एक एक हैंडओवर करता है। सब एक बार अपने हाथ में मौजूद डॉक्यूमेंट्स और फिर शिव की तरफ देखते हैं। शिव उनको इशारे से ही पढ़ने को कहता है। सब ऑफिसर उस डॉक्यूमेंट्स को रीड करने लगते हैं। जैसे जैसे वो सब डॉक्यूमेंट्स पढ़ रहे थे वैसे वैसे उनके चेहरे के भाव बदल रहे थे। वो सब उन डॉक्यूमेंट को पढ़कर शिव की तरफ देखते हैं। कोई कुछ बोलता उससे पहले ही शिव उनसे कुछ कहता है, जिससे सब शांत होकर उसकी बात सुनने लगते हैं। सबको शिव की बात समझ आती है, साथ में सब उसके प्लान से भी खुश थे। फिर भी उन लोगों ने सेफ्टी के लिए आपस में डिस्कस करके और दो प्लान बनाए थे, plan A, plan B, plan C. अगर एक प्लान में कुछ गड़बड़ हो तो दूसरा प्लान एग्जीक्यूट कर सके। ऐसे ही करीब दो घंटे तक उनका डिस्कशन चला। सब एक बात पर सहमत हुए और उसके बाद वहां से चले गए। शिव भी वहां से निकलकर अपनी कार में बैठ के सिंघानिया विला की तरफ चला गया।
इसी के साथ राघव भी मौजूद था। इधर के के की कार एक बड़ी सी हवेली की आगे जाके रुकती है। वो पहले तो कपूर मेंशन की तरफ़ जाने वाला था, पर अचानक ही उसने अपना प्लान चेंज किया और वो इस बड़ी सी हवेली के आगे आकर रुकता है, जिसके गेट पर बड़े ही स्टाइलिश वर्ड में नाम लिखा था किंग्स प्लेस। के के की कर उस हवेली के एंट्री गेट से होते हुए अंदर एंटर करती है। उस हवेली के आसपास की सिक्योरिटी बेहद ही स्ट्रांग थी। वहाँ पर कोई भी के के की परमिशन के बिना एंटर नहीं कर सकता था। ये हवेली के के ने दस साल पहले बनाई थी, पर कभी वो इसमें रुका नहीं था, कभी उसको ये पर रहने का वक्त ही नहीं मिला। के के की कार जैसे ही उस किंग्स प्लेस से एंट्री गेट से होकर अंदर आती है, वैसे ही सामने बेहद बड़ा और खूबसूरत गार्डन नज़र आता हुआ, जिसमें कई अलग अलग प्रकार के पौधे लगे थे। उस गार्डन को इटालियन टच दिया था। गार्डन दिखने में बेहद खूबसूरत था। वो गार्डन एकदम क्लीन था, वहाँ पर कोई गंदगी नज़र ही नहीं आती। केके को सफ़ाई का बेहद शौक था, इसलिए उसके यहाँ काम करने के लिए इस वक्त उस हवेली में कुल मिलाकर एक हज़ार सर्वेंट थे। उन सर्वेंट को रहने के लिए उस हवेली के बैक साइड में रूम बनवाए थे। उस गार्डन के बीचों बीच एक बेहद ही सुंदर फाउंटेन लगा था जो उस गार्डन की शोभा और ही बढ़ा रहा था। के के की कर उस गार्डन के बीच में बने हुए रास्ते से होते हुए हवेली के आगे आकर रुकती है। कर रुकते ही कर के आगे के सीट पर बैठा हुआ के के का असिस्टेंट राजीव उतरता है और के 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 लिए पीछे का डोर खोलता है। के के कर से उतरकर बिना किसी चीज़ पर ध्यान दिए अंदर की तरफ़ बढ़ता है। हवेली के अंदर सारे सर्वेंट अपना सर झुका के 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 स्वागत के के लिए खड़े थे। के के अंदर आते ही सब इसको ग्रीट करते हैं, पर के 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 बिना किसी इमोशन के हॉल से निकल के सीधा थर्ड फ्लोर पर बने अपने कमरे की तरफ़ चला जाता है। वो अपने कमरे में जाके उसका डोर बंद कर देता है। इस वक्त उसका असिस्टेंट राजीव हॉल में ही था, वो सभी सर्वेंट को अपना काम समझा रहा था। सर्वेंट का क्या करना है, ये बता कि वो हवेली के बाहर आकर हवेली की सिक्योरिटी चेक करने लगता है। इधर के के अपने रूम में आके उसको चारों तरफ़ से अच्छे से चेक करता है। वो पहले रूम की सारी खिड़कियाँ और डोर अच्छे से लॉक करता है। उसके बाद वो अपने चेहरे पर लगा हुआ मास्क निकलता है और ड्रेसिंग टेबल के आगे जाके खड़ा हो जाता है। खुद को चेहरे को थोड़ी देर आईने में निहारने के बाद वो अपने चेहरे पर एक डेविल स्माइल लेकर अपना फ़ोन अपने जेब के पॉकेट से निकलकर किसी को एक मैसेज सेंड कर देता है। उसके बाद वो फ़ोन को वही बेड पर फेंक के वॉशरूम में फ्रेश होने चला जाता है। फ्रेश होकर आने के बाद वो अपने चेंजिंग रूम में जाके कपड़े चेंज करता है। इस वक्त उसने ब्लैक कलर का सूट पहना था। हाथ में ब्रांडेड घड़ी, पैरों में ब्लैक कलर के बट, हाथ में ब्लैक ग्लोव्स, चेहरे पे ब्लैक मास्क और आँखों पे ब्लैक चश्मा लगा के वो रेडी होता है। खुद को एक बार अच्छे से आईने में देखने के बाद वो अपने बेड के सामने आकर खड़ा हो जाता है। वो अपने हाथ में पहनी घड़ी को आगे करके उसमें कुछ चेंजेस करता है, जिसके बाद उसके घड़ी में ग्रीन लाइट दिखने लगती है। उसी के साथ उसके सामने का बेड अपनी जगह से ऊपर उठता है। के के हाथ में जो घड़ी थी, वो एक प्रकार एक रिमोट की तरह काम करती थी। के के कभी भी उस घड़ी को खुद से अलग नहीं करता था, सोते वक्त भी वो घड़ी उसके हाथ में ही रहती थी। वो घड़ी देखने में बाकी के घड़ियों जैसी ही थी, पर ये बस सामने वाले के लिए। उस घड़ी में के के ने बेहद सारे फ़ंक्शन इंस्टॉल किए हुए थे।
इसका इस्तेमाल किस किस के लिए के के करता है, ये सब हमको आगे कहानी में पता चल जाएगा। बेड धीरे धीरे ऊपर की तरफ़ हो रहा था। बेड पूरी तरह से ऊपर हो गया, उसके नीचे एक सीक्रेट डोर नज़र आता है। के के उस डोर के पास एक रेड कलर का बटन था, उसकी प्रेस करता है। उसे प्रेस करते ही वो डोर खुल जाता है। उसके नीचे सीढ़ियाँ दिखाई देती है। के के उस सीढ़ियों से नीचे चला जाता है। वो सीढ़ियाँ कुछ ही दूर जाके खत्म हो जाती है। उसके आगे के लॉन्ग टनल दिखाई देती है। सीढ़ियाँ खत्म होते ही वहाँ पर एक बाइक खड़ी दिखती है। के के उस बाइक पर बैठ के उसे स्टार्ट करके बाइक को टनल के अंदर ले जाने लगता है। इस वक्त के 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 बेडरूम का वो बेड फिर से पहले जैसे हो गया था। और के के की लोकेशन जो शिव की टीम को शो हो रही थी, वो सिर्फ़ इस हवेली के आसपास की शो हो रही थी, वहाँ पर एरर शो हो रहा था। क्योंकि के के की इस हवेली के आसपास करीब सौ मीटर रेडियस में जैमर लगे थे, जिसमें कोई भी ट्रैकर काम नहीं करता था। ये बहुत ही हाई टेक्नोलॉजी से बना था, इसलिए केके को शिव की टीम ट्रैक करने में असफल हो रही थी। इस वक्त रॉ के हेड ऑफ़िस में हड़बड़ी मची थी। केके की लोकेशन को उन लोगों ने को दिया था। जो ऑफिसर इस वक्त केके के पीछे थे, उनके नज़रों के आगे से केके गायब हो गया था। उनको केके की कोई भी खबर नहीं मिल रही थी। उन लोगों ने जहाँ पर लास्ट टाइम केके को देखा था, वहाँ का चपा चपा छान मारा था, पर केके का कोई पता ही नहीं चल रहा था। शिव जो अभी कुछ ही देर पहले सिंघानिया विला पहुँच गया था, उसको डिपार्टमेंट से कॉल आ गया था, उसे जल्दी ही हेड ऑफ़िस आने को कहा गया। कुछ अर्जेंट काम के कर शिव जब हेड ऑफ़िस पहुँच गया और उसे जब अपने ऑफिसर से ये पता चल गया कि उन लोगों ने के के खो दिया है, शिव के चेहरे पर भी कुछ पल शिकन दिखाई दे गई, पर जल्दी ही उसने खुद को नॉर्मल कर दिया। वो वहाँ मौजूद एक कंप्यूटर के सामने जाके बैठ जाता है। वो उस कंप्यूटर में कुछ करने लगता है। इस वक्त उसकी उंगलियाँ उस कंप्यूटर के कीबोर्ड पर तेज़ी से चल रही थी। थोड़ी ही देर में उसकी जो चाहिए था ये उसके सामने था, जिससे उसके चेहरे पर एक डेविल स्माइल आती है, पर उसके चेहरे पर मास्क होने से किसी को भी उस बारे में कुछ भी पता नहीं चला। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, आज का एपिसोड आप सबको कैसे लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप सबको आज का एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। कहानी में आगे क्या होता है जानने के लिए देखिए अगला episode. Friends, thank you for watching.